हेलो जी, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का अपने S.k vlogger में। तो ये सुबह का टाइम है और किचन में ज़ाहिर सी बात है मैं आ गई हूँ और ये चना दाल का जो है वो पकौड़े बन रहे हैं चाय के साथ नाश्ते में। और ये मतलब वही बेसिक सा जो खाना है, दाल चावल सब्ज़ी, तो सब्ज़ी काट के मैं रखी हूँ लौकी का और एक सब्ज़ी बनेगा क्योंकि जो लोग पहले से मेरा ब्लॉग देख रहे हैं उनको पता है कि मैं दो सब्ज़ी या तीन सब्ज़ी भी बन जाता है कभी-कभी, क्योंकि एक हरा सब्ज़ी हमारे यहाँ ज़रूरी है और कोई सब्ज़ी एक्स्ट्रा इसलिए बनता है क्योंकि बच्चे कुछ कुछ नहीं खाते हैं तो इसलिए। और ये चाय जो है वो खौल चुका है, अब लेके जाऊँगी चाय। और जो वो पकौड़ी देखे हैं आप लोग चना दाल का, तो उसका जो है मैं रील्स भी डाली थी चना दाल की पकौड़ी का और काफ़ी हिट हुआ था, आप लोग को पसंद आया था। तो वही है, मतलब उसी दिन वाला ये चना दाल का पकौड़ी है जो मैं रील्स में पहले ही रील्स बोल रही हूँ, सॉरी शॉर्ट्स में डाल चुकी हूँ। और ये कुदरून काट रही हूँ मैं सब्ज़ी बनाने के लिए। तो इसमें बहुत सारा जो कुदरून है, हमारे यहाँ तो कुदरून बोलते हैं, बहुत जगह इसको कुंदरू भी बोलते हैं। तो इसमें एक्स्ट्रा लाल था, जैसे लाल तो होता है, हल्का लाल रहता है तो उसे वो कोई मतलब नुकसान नहीं करता है खाने में और वो बन जाता है सब्ज़ी में, उसको बेकार नहीं माना जाता है कहे तो। लेकिन जो इसमें है ये बहुत सारा जैसे एक्स्ट्रा अंदर जो ऊपर से देखने में बहुत अच्छा था, लेकिन अंदर कुछ ज़्यादा ही एकदम गला हुआ था और बहुत ज़्यादा रेड हो गया था, तो वो ज़ाहिर सी बात है अच्छा नहीं लगता और नुकसान भी हो सके करता उतना पका हुआ खाने में। तो इसलिए मैं वो सारा निकाल दे रही थी, आ, क्योंकि जो थोड़ा हल्का फुल्का लाल था बस वही काट रही थी और नहीं तो एकदम जो ग्रीन था, क्योंकि एक्स्ट्रा लाल वाला उसको सारा निकाल के मैं फेंक दूँगी, वो अच्छा मुझे नहीं लग रहा था कि अच्छा है, तो इसलिए इसको निकाल के मैं जो है वो फेंक दे रही हूँ। और हाँ, आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा ब्लॉग देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को ज़रूर से लाइक करें। और अगर आपके आस पड़ोस में कोई ऐसा है या पहचान में कोई ऐसा है जिनको ऐसे ब्लॉग देखना अच्छा लगता है, जैसे घर से किचन से रिलेटेड, एक हाउस वाइफ नॉर्मल घर में रोज़मर्रा के जो काम है अगर वो देखना आपके जो फ्रेंड सर्कल में पसंद है उनको, तो उनसे भी ज़रूर शेयर करें और लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। ये तो हर यूट्यूबर का हर दूसरा जुमला होता है, तो मेरा भी यही है, क्योंकि ये चाहे मैं लाख मेहनत कर लूँ, अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो ये एकदम व्यर्थ है मेरा ये मेहनत, बिल्कुल भी कोई यूज नहीं है इसका। तो इसलिए अगर आप लोग को पसंद आ रहा है तो ज़रूर सपोर्ट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए ये आगे बढ़ते हैं। और जो पकौड़ी है ये आ, हमारे यहाँ पकौड़ी ही बोला जाता है, बहुत जगह पकौड़ा बोला जाता है। तो ये चने दाल का जो पकौड़ा है तो ये तैयार हो चुका है और अब मैं इसको लेके जाऊँगी मेरा और मेरे हस्बैंड का चाय।
और ये देखिए मैं उस समय मैं डाली थी और बीच में मतलब थोड़ा बहुत और जो काम था वो कर रही थी और ये आपको दिखा रही हूँ। तो ये थोड़ा इससे ब्राउन होगा, जैसे ये कलर ये एकदम परफेक्ट है और इससे ज़्यादा करेंगे तो फिर वो शायद टेस्ट में चेंज हो जाए। तो सेम ये कलर बहुत अच्छा और क्रिस्पी और इसमें कुछ भी इतना एक्स्ट्रा नहीं जाता है। जैसे चना दाल आप रात में भिंगाते हैं उसको भिंगा दें या चार पाँच घंटे पहले भी भिंगा दें और उसको फिर मिक्सी में बहुत महीन नहीं, थोड़ा दरदरा जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे कहीं कहीं चना दाल भी इसमें दिख रहा है तो वैसा चलेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फिर प्याज और मिर्चा लहसुन जो है वो चने दाल के साथ ही पीस लें और ऊपर से हरा मिर्चा काटना है किसी को तो काट लें और प्याज डाल दें, हरा धनिया डाल दें, नमक और हल्दी भी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये हल्दी इसमें मैं नहीं डाली थी। और बस सिंपल सा जैसे कि हम लोग नॉर्मल कोई भी पकौड़े जैसे फ्राई करते हैं, डीप फ्राई करते हैं, वैसे ही कर दें। ये सेलो फ्राई भी कर सकते हैं आप, मतलब किसी को अगर तेल से ऑयली चीज़ों से परहेज है तो वो सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा बनता है वैसे भी। और ये मैं ब्रेड भी सेक दी थी, ब्रेड और ये जैसा कि सामने आप लोग देख रहे होंगे कि ब्रेड भी है सेका हुआ, तो शायद मैं पहले बताई हूँ ब्लॉग में या फिर नहीं भी बताई हूँ कि मुझे इतना याद नहीं आ रहा है, लेकिन किसी भी चीज़ की पकौड़ी हो मेरे हस्बैंड को उसके साथ ब्रेड चाहिए सेका हुआ, जैसे मक्खन लगा के या हल्का फुल्का घी भी लगा के वो उसमें लगा करके खाते हैं चाय के साथ। अपनी अपनी पसंद है, उन्हें ये कॉम्बिनेशन बहुत पसंद है। और ये मैं आलू और गोभी की भुजिया बना रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड कुंदरू इतना मन से नहीं खाते हैं, तो ये मैं और मतलब मेरा भाई आया हुआ, मैं पहले भी ब्लॉग में बता चुकी हूँ, उसे भी बहुत पसंद है, तो वो और मैं खाएंगे, मुझे बहुत पसंद है। मेरे हस्बैंड खाते हैं लेकिन बहुत थोड़ा सा खाते हैं, उनको ज़्यादा नहीं चाहिए। और गोभी आलू की भुजिया उनका फेवरेट है तो वो खा लेते हैं बहुत मन से, इसलिए उनके लिए वो बनाई हूँ। और सादा में लौकी का सब्ज़ी बनाई हूँ और ये कुदरून का भुजिया बनाई हूँ। तो इसमें बस बेसिक से मसाले पड़ते हैं, जैसे हल्दी और मिर्चा पाउडर और नमक, और बस इसको कम आंच करके और भुनना है। मैं बहुत बार अपने ब्लॉग में बता चुकी हूँ कि मैं कम आंच पे ही सब्ज़ी बनाना पसंद करती हूँ, सब कुछ मसाले डाल के और बस कम आंच पे उसको भूनते रहिए और फिर देखिए उसका टेस्ट कितना अच्छा आता है। और ये दूध बैठाई हूँ क्योंकि जो लोग पहले से देख रहे हैं ब्लॉग उनको पता होगा कि मैं घर पे ही पनीर फाड़ती हूँ। तो आज दूध इकट्ठा हो गया था, तो ये दो इधर भी देखे हैं दूध पड़ा हुआ है और उस भगोने में भी, तो ये दोनों का आज पनीर फटेगा। और वहाँ आटा का डो मैं लगा के रख चुकी हूँ। और जो है ये बैठा हुआ है चावल और उधर जो है वो भुजिया बन रहा था। तो ये मेरे भाई के लिए मैं चावल बना रही हूँ थोड़ा सा, क्योंकि वो थोड़ा जल्दी खाता है। और मैं जो है रोटी और चावल गरम बनाती हूँ, क्योंकि हम लोग गरम गरम खाते हैं, ना मेरे बच्चे ठंडा खाना खाते हैं और ना ही हस्बैंड खाते हैं। ठंडे में तो मतलब कि दाल तो गर्म हो जाएगा और सब्ज़ी गर्म का उतना ज़रूरत नहीं है, लेकिन रोटी चावल तो चाहिए गरम, इसलिए।
तो ये मैं अपने भाई के लिए जो है खाना निकाल रही हूँ। हम लोग तो अभी नहीं खाएँगे। तो वो चावल बनाई थी मैं, लेकिन फिर भाई का जो है मूड चेंज हो गया है। वो बोला है कि नहीं, और भाई मेरा छोटा है, मेरे से छोटा वाला भाई आया हुआ है, तो इसलिए मैं उसको तुम या ऐसे करके बात कर लेती हूँ। आप लोग कहीं ये ना सोचे कि बड़े भाई का कोई रिस्पेक्ट नहीं है, तो ऐसी बात नहीं है, वो मेरे से बहुत छोटा है, पाँच छः साल छोटा है, लेकिन देखने में नहीं लगेगा वो <laughs> कहीं से भी कि वो मेरे से इतना छोटा है। तो उसको आज मन हुआ कि नहीं, मैं चावल नहीं खाऊंगा, मैं पराठा ही खाऊंगा। वैसे वो रोटी बहुत कम ही खाना पसंद करता है, उसको चावल ज़्यादा पसंद है। तो मैं आज वही, मुझे भी थोड़ा सा आश्चर्य हुआ कि तुमको आज रोटी वाला आइटम खाना है, लेकिन उसका मन हो गया। होता है कभी-कभी मन हो जाता है खाने का। तो वही मैं पराठा सेक रही थी, और जब चावल नहीं खाएगा तो दाल भी नहीं खाएगा, जाहिर सी बात है। तो बस तो उसी के लिए जो है वो पराठा सेक रही हूँ, और मैं ट्रायंगल वाला पराठा बनाती हूँ। और बात पे बात निकलता है तो याद आ जाता है कि मेरी जेठानी जब मैं नया नया शादी करके आई थी तो वो बहुत मुझे चिढ़ाती भी थी और वो बोलती भी थी कि आखिर तुम्हारा पराठा एकदम ट्रायंगल कैसे बनता है, हम लोग का तो थोड़ा सा राउंड में हो जाता है। तो बस अभी बात याद आ गया तो आप लोग से शेयर कर दी हूँ। और ये देखिए, ये जो है खाना है मेरे भाई का, तो इसमें दाल और चावल कम है, बाकी ये पूरा आइटम सब बना हुआ था मेरे घर में। और दाल चावल मैं नहीं दी थी क्योंकि वो नहीं खाता है आज। तो बस यही था मेरा आज का ब्लॉग, और छोटा ही मैं शेयर करती हूँ। तो कैसा लगा आप लोगों को ज़रूर बताइएगा, और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाय।